Hello everyone, how are you all. Vidhik Shiksha के सेगमेंट में आपके साथ हूं मैं आपका मित्र मनमोहन जोशी, और आज एविडेंस एक्ट के एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में मैं आपसे बात करूंगा। आज हम बात करेंगे Confession या कन्फेशनल स्टेटमेंट के बारे में। हिंदी में इसे कहते हैं संस्वीकृति। ध्यान से समझिएगा, बहुत आसानी से आज मैं Confession और उससे रिलेटेड सारे मिथ्स को क्लियर करूंगा यहां पर। तो Confession क्या है, Confession किसे कहते हैं, इसे हमारे एविडेंस एक्ट में डिफाइन नहीं किया गया है। इसके रिलेवेंसी के बारे में सेक्शन 24, 25, 26, 27, 28, 29 और 30 सेक्शन में बात किया गया है। एक बात तो आप ध्यान से समझिएगा, एक वर्ड है रिलेवेंसी और एक वर्ड है एडमिसिबिलिटी। कई बार इन दोनों में कंफ्यूजन हो जाता है। रिलेवेंसी जो वर्ड है, जिसे हिंदी में कहते हैं सुसंगतता, इसका मतलब है केवल संबद्धता या जुड़ाव, कनेक्शन बिटवीन टू फैक्ट्स। दो तथ्य यदि आपस में जुड़े हुए हैं, या हम कहते हैं कि ऐसा कोई तथ्य जो दूसरे तथ्य के बारे में कोई अनुमान इंगित करता है, which indicate something about the other fact is known as relevant fact, इसे हम कहते हैं सुसंगत तथ्य। मतलब Confession जो कि अपराध के करने की स्वीकृति है, which is a kind of admission of commission of the offence, ये मामले से सुसंगत होगा, बिल्कुल होगा हमेशा ही, क्योंकि अपराध के किए जाने के बारे में कुछ इंडिकेशन देगा। तो एक्चुअली हम जब बात कर रहे हैं कि 24 सेक्शन में ये सुसंगत नहीं होता, तो हम ये कहना चाहते हैं ये अग्राह्य है, it is inadmissible. तो सेक्शन 24 कहता है अगर किसी के मन में कोई, अ, अ, इंड्यूसमेंट है, प्रॉमिस है, थ्रेट है और किसी अपराध को करने को वो स्वीकार कर रहा है, तो ऐसी संस्वीकृति, ऐसा Confession रिलेवेंट नहीं है। तो संस्वीकृति क्या है पहले ये समझें, फिर उसके रिलेवेंसी के बारे में हम बात करेंगे। तो संस्वीकृति अपराध को करने की स्वीकृति है, साधारण शब्दों में। Confession is an admission of commission of an offence. देखते हैं सर जेम्स फिट्जराल्ड स्टीफन ने, जो कि एविडेंस एक्ट को ड्राफ्ट करने वाले हैं, उन्होंने संस्वीकृति की क्या परिभाषा दी है, Confession को कैसे डिफाइन किया है। According to Stephen, confession is a statement made by any accused. संस्वीकृति एक ऐसा कथन है जो अभियुक्त के द्वारा दिया गया है, in which he admits the commission of offence alleged, जिसमें वह उस अपराध के करने को स्वीकार करता है जिसका उस पर आरोप है। पहली बार Confession की डेफिनेशन हमें मिलती है पाकला नारायण स्वामी वर्सेस एम्पेरर में, और यह डेफिनेशन दिया था प्रीवी काउंसिल ने। दोबारा हमें Confession की, अ, डेफिनेशन मिलती है Palwinder Kaur versus state of Punjab में, जहां सुप्रीम कोर्ट ने पकला नारायण स्वामी वाले केस में दिए गए डेफिनेशन को ही कंफर्म किया। आइए देखते हैं ये दो डेफिनेशन क्या हैं। तो पकला नारायण स्वामी वर्सेस एम्पेरर 1939 में प्रीवी काउंसिल ने कहा कि A confession is a statement which is which is in the nature of incriminating the person. A mixed up statement which even though contains some confessional statement will still lead to acquittal is no confession. Privy Council ने कहा कि ऐसा कथन जो अपराधी को अपराध में फंसाने वाला है, इनक्रिमिनेटिंग नेचर का है, यही कन्फेशन होगा। यदि मिक्स्ड अप स्टेटमेंट है जिसमें से कुछ भाग व्यक्ति को बचाने वाला है तो वो अक्विटल यानी दोष मुक्ति के लिए ले जाएगा, वो कन्फेशन नहीं होगा। फिर आता है Palwinder Kaur versus state of Punjab का मामला 1952 का। सुप्रीम कोर्ट ने कहा statement that contains self exculpatory matter which if true would negative the offence can not amount to a confession. तो यहाँ पर में एक वर्ड आया सेल्फ एक्सकल्पेटरी स्टेटमेंट, जिसे कहते हैं आत्म बचाव, अपने आप को बचाने वाला कोई कथन। एक होता है सेल्फ इनक्रिमिनेटरी स्टेटमेंट, मतलब ऐसा स्टेटमेंट जो किसी व्यक्ति को अपराध में फंसाने की प्रकृति रखता है, मतलब जो उसके अगेंस्ट जाएगा, यही कन्फेशन है। जो व्यक्ति को बचाने की प्रकृति रखता है वो अपराध में ऐसा स्टेटमेंट जिसे हम कहेंगे सेल्फ एक्सकल्पेटरी, ये जो है कन्फेशन नहीं है, संस्वीकृति नहीं है। तो इन दो परिभाषाओं से क्या समझ में आया कि यदि कोई व्यक्ति कोई ऐसा स्टेटमेंट देता है जिसमें से कुछ उसे बचाने वाला है, कुछ फंसाने वाला। जैसे एग्जाम्पल देता हूं, पलविंदर कौर वाले ही केस में क्या हुआ था। इस केस में एक लेडी है जिसने अपने हस्बैंड को जहर दे दिया था। ये कन्फेशनल स्टेटमेंट देती है, कहती है हाँ पॉइजन तो दिया था लेकिन मुझे नहीं पता था कि वो पॉइजन है, मैंने उसे दवा समझ के दे दिया। या जैसे एग्जाम्पल से समझें कि कोई आदमी कहता है कि हाँ ए नाम के आदमी को मारा तो मैंने है, बट ये सेल्फ डिफेंस में मारा है, तो जो सेल्फ डिफेंस में मारा है ये एक्सकल्पेटरी हो जाता है, ये उसको बचाने वाला है। तो ये पूरा का पूरा स्टेटमेंट कन्फेशन नहीं है, ये संस्वीकृति नहीं है। कन्फेशन क्या है मैंने बताया वापस से कि किसी व्यक्ति ने कहा हो कि हाँ मैंने ये अपराध किया है और अपराध करने का तरीका बताया हो। हम बात कर रहे हैं कन्फेशन के रिलेवेंसी के बारे में, तो सेक्शन 24 में लिखा है कि अगर इंड्यूसमेंट, थ्रेट या प्रॉमिस, प्रवंचना, वचन या भय, ऐसा कोई तत्व किसी के मन में है तो ये कन्फेशन आपकी जानकारी के लिए रिलेवेंट नहीं है। लेकिन यही कन्फेशन सेक्शन 28 में जाकर रिलेवेंट हो जाता है अगर किसी के मन से उसका इंपैक्ट, वो जो इंड्यूसमेंट है, थ्रेट है, प्रॉमिस है, इसका इंपैक्ट रिमूव हो गया हो, निकल गया हो, तो 28 में यही स्टेटमेंट रिलेवेंट हो जाता है। सेक्शन 25 ये कहता है कि पुलिस कस्टडी या पुलिस ऑफिसर से की गई कोई कन्फेशन जो है वो रिलेवेंसी नहीं रखती। लेकिन सेक्शन 26 में लिखा हुआ है कि अगर मजिस्ट्रेट प्रेजेंट है, in the presence of a magistrate, यही स्टेटमेंट जो पुलिस कस्टडी में है ये रिलेवेंट हो जाएगा। तो बातें आसपास में जुड़ी हुई हैं, आप ध्यान से समझना। अगर पुलिस से किसी ने कोई स्टेटमेंट दिया, एक केस है हमारे पास में पुलकरी कोट्टैया का केस, जहाँ पर मैं एक आदमी ने कन्फेशन किया कि हाँ मैंने मर्डर किया है दो लोगों के साथ मिलकर, और जो हथियार है वो मैंने गाँव में छुपा दिया है।
डिस्कवरी में वो हथियार मिलता है। इस मैटर में जो उसने कहा था कि मैंने अपराध किया है, ये रिलेवेंट नहीं माना गया क्योंकि ये पुलिस से किया गया था, लेकिन जो डिस्कवर्ड फैक्ट है वो सुसंगत माना गया। इनकी रिलेवेंसी सेक्शन 27 में होती है। ध्यान से समझिएगा, बहुत आसान सी बातें समझा रहा हूं मैं और आपको बहुत ईजी हो जाएगा Confession को समझना। तो जो बातें कहीं रिलेवेंट नहीं है वो कहीं रिलेवेंट है, क्या एलिमेंट उसे रिलेवेंट बना देता है, क्या उसे रिलेवेंट बना देता है, आपको ये समझने की जरूरत है। कुछ इंपॉर्टेंट केस लॉज मैं आपको समझाता हूं तो आपको पिक्चर क्लियर होगा। एक केस है Nishikant Jha versus state of Bihar का, 1959 का ये केस है। In this case the court pointed out that there was nothing wrong in relying on a part of the confessional statement and rejecting the rest, and for this purpose the court drew support from English authorities. एक केस है आर वर्सेस स्टोरी का, जिसमें कोर्ट ने कहा when there is enough evidence to reject the exculpatory part of the appellant's statement, the court may rely on the inculpatory part. फिर एक केस आता है Lokman Shah versus state of West Bengal का। इसमें कोर्ट ने कहा the statement of the accused which showed that he joined an assembly when it had already decided to chase the victim and finish him was regarded as a confession. The statement must be read as a whole instead of dissecting it into different sentences, and then only the court should decide whether it contains admission of his inculpatory involvement in the offense. If the result of that test is positive, then the statement is confessional, otherwise not. तो लेटेस्ट जो केस हमारे पास में है लोकमान शाह वाला, इसमें क्लियर कर दिया है कोर्ट में कि जब कभी कोई कन्फेशनल स्टेटमेंट आएगा तो वो पूरा का पूरा स्टेटमेंट एक साथ पढ़ा जाना चाहिए। The statement must be read as a whole, the court said. दूसरी बात कोर्ट ने कही, पूरा स्टेटमेंट पढ़ने के बाद कोर्ट इस नतीजे पर पहुंचेगा कि इसका पूरा एसेंस इनकल्पेटरी है क्या, उसको अपराध में फंसाने वाला है क्या। अगर इसका आंसर यस है तो ये स्टेटमेंट Confession कहलाएगा, अदरवाइज ये Confession नहीं है। इतनी सी आसान सी बात है। Confession के बारे में एक बात और आपको जाननी चाहिए कि Confession दो तरह का होता है, जुडिशियल, एक्स्ट्रा जुडिशियल। जब हम जुडिशियल Confession की बात करते हैं तो ये Confession ऐसा है जो मजिस्ट्रेट के प्रेजेंस में मजिस्ट्रेट से किया गया हो। इसके बारे में आपको जानकारी मिलेगी सेक्शन 164 सीआरपीसी में, जहां Confession, अ, कैसे रिकॉर्ड किया जाएगा इसके बारे में पूरा प्रोसीजर है। मजिस्ट्रेट के अलावा किसी और से अगर Confession किया गया है तो ये Confession एक्स्ट्रा जुडिशियल Confession कहलाता है। मजिस्ट्रेट से किए गए Confession की जो एविडेंशियरी वैल्यू है, जो वेटेज है, वो बहुत ज़्यादा है एक्स्ट्रा जुडिशियल Confession की तुलना में। तो हिंदी में जुडिशियल Confession को न्यायिक संस्वीकृति कहते हैं और एक्स्ट्रा जुडिशियल Confession को न्यायिकेतर संस्वीकृति कहते हैं।
तो इस छोटे से ब्रीफ लेक्चर में आपने समझा कि Confession क्या है, Confession कितने तरह का होता है, इसकी रेलेवेंसी कहां-कहां से निकल कर आती है और कुछ इंपॉर्टेंट केस लॉज को भी हमने आज समझा। उम्मीद करता हूं कि ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा और समझ में आया होगा। अगर Confession के बारे में कुछ और प्रश्न आपके मन में है तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं इसको और इलैबोरेट करूंगा और बहुत डिटेल में आपको समझाऊंगा। हम समझ रहे हैं लॉ ऑफ एविडेंस से कुछ इंपॉर्टेंट, अ, टॉपिक्स को, कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स को इस सीरीज में, जिसमें कि लॉ ऑफ एविडेंस के लेक्चर आपके पास में हैं। ये प्लेलिस्ट में जब आप जाएं तो आपको पूरे के पूरे lectures मिलेंगे जो एविडेंस से रिलेटेड हैं। तो आज के इस लेक्चर में इतना ही, जल्दी ही मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ और समझते हैं देश के कानून को। महत्वपूर्ण है कानून के प्रति जागरूक बनना, समझते रहना और इंपॉर्टेंट है अपने प्यारे फेवरेट चैनल Vidhik Shiksha से जुड़े रहना। जुड़े रहिए, कमेंट करते रहिए, शेयर करते रहिए और सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिएगा। Have a nice time, take care, bye bye.